और भाई लोग क्या बोलते हैं अपनी पबजी सेना। हेलो दोस्तों, मैं हूं पवन देशमुख और आप देख रहे हैं मेरा channel creative Pavan. So guys, इस वीडियो में हम आज बात करने वाले हैं, बात नहीं मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं। बहुत जनों ने सुबह मेरे मेन चैनल के ऊपर बहुत सारे कमेंट किए कि भाई एंड्रॉइड पे हमारा नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, एपी के फाइल डाउनलोड करने के बाद वो भी फाइल डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो मैं आपके सामने लाइव मेरे सेकंड मोबाइल में आपको दिखाने वाला हूँ और उसी के साथ मैंने आईओएस मतलब आईफोन जो जो यूज़र है उनके लिए भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप उसे अप अपडेट कर सकते हैं PUBG MOBILE को। तो चलो गाइस, इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को एंड तक देखना, कंप्लीट देखना, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो बीच में ही भाग जाते हो यार, तो फिर कमेंट करते कि नहीं हो रहा है, तो कैसे होगा यार। गाइस आप पूरा वीडियो देखा करो। तो गाइस देख सकते हैं, जैसे ही आप क्लिक करोगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो इस तरह के पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं डाउनलोड 1.0 पॉइंट अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप इस वेबसाइट पे आ जाओगे। और अगर आपका मोबाइल एंड्रॉयड देख सकते हैं 4.3 प्लस है गाइज, मतलब एंड्रॉयड अभी 10, 11, 12 या 7, 8 है, तो आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। तो ये डिपेंड करता है कि आपका मोबाइल कौन सा इसका है, तो उसके ऊपर से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सी अवेलेबल एपी के ऊपर क्लिक करना है। तो चलो गाइस यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं दो टाइप के ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे। अगर आपका एंड्रॉयड मतलब जो भी आपका वर्जन रहता है वो सेटिंग में आपको दिखा देता हूँ। तो सेटिंग में अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपका आपको दिख जाएगा। तो मेरा एंड्रॉयड सेवन है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो किधर गया, हाँ एंड्रॉयड वर्जन देख सकते हैं गाइस, मेरा सेवन पॉइंट जीरो है, आपको दिख रहा ही होगा। तो इस तरह से आपका चेक कर लेना और उसके बाद यहाँ पर आ जाना वेबसाइट, और यहाँ से जो भी आपका है तो इसके ऊपर क्लिक करना और आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं 4.3 प्लस। तो चलो गाइस यहाँ से एपी के फाइल को हम डाउनलोड करते हैं। मैं लाइव आपके सामने दिखा रहा हूँ, बहुत जनों को प्रॉब्लम आ रहा था। तो चलो गाइस डाउनलोड कर लेते हैं इस एपी के फाइल को। जैसे कि आप देख सकते हैं डाउनलोड हो रहा है। तो चलो देखते हैं कितने देर में यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है। तो ओके
तो ओके गाइस, फाइनली यहाँ पर हमारा एपीके फाइल अभी डाउनलोड हो चुका है। मैं यहाँ पर इसे इंस्टॉल कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं इंस्टॉलिंग चालू है। और अभी देखते हैं भाई इसको अपडेट कैसे करना है। तो बहुत जनों ने एपीके फाइल तो डाउनलोड कर लिया होगा मेरे ख्याल से, और उनका इंस्टॉलेशन ओबीबी फाइल डाउनलोड होने में प्रॉब्लम हो रहा है, मुझे पता है। तो देखते हैं गाइस यहाँ पर इंस्टॉलेशन चालू है, तो जल्दी से हो जा भाई। और इसके बाद अगर देखो गाइस मैं आपको सब कुछ बता देता हूँ, स्क्रीनशॉट और वो सब कुछ जैसे भी आता है वैसे सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ। तो चलो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है, ओपन कर लेते हैं गाइज। और यहाँ पर मैं अपना देखो अभी मैंने स्टार्टिंग में यहाँ पर वाईफाई बंद कर देता हूँ और आपके पास डेटा ही होगा मुझे पता है। तो आप यहाँ पर अपने PUBG MOBILE को इंस्टॉल के टाइम पे आपको इस तरह से एरर आएगा, जैसे कि देख सकते हैं डाउनलोड पॉज हो गया, इस तरह से एरर आएगा अगर आप डेटा के ऊपर डाउनलोड कर रहे हैं, मतलब आपके मोबाइल के अंदर जो डेटा रहता है आप सभी को पता ही है कि ये जो हम जो या जो भी आपका इंटरनेट का डेटा है, मोबाइल डेटा, तो इसके लिए क्या करना है गाइज, अभी देखो मेरे पास सेकंड मोबाइल है तो मैं सेकंड मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन किया, इसको बंद कर दिया। तो चलो गाइज यहाँ पर सेकंड मोबाइल का मेरा पोको एफ वन है तो मैंने इसे कनेक्ट कर दिया जैसे कि आपके सामने। तो देखो गाइज मेरा डाउनलोडिंग ऑटोमेटिकली चालू हो गया है जैसे कि देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको करना है। तो देख सकते हैं बैकग्राउंड में मेरा ऊपर दिख रहा होगा 1841, मतलब one point eight four one G B का आपको ये देखने को मिल रहा है। लगभग साढ़े अठारह सौ एम बी आपको यहाँ से डाउनलोड करना पड़ेगा। और ये डाउनलोड होने के बाद ऑटोमेटिकली आपका PUBG mobile 1.0.0 चालू हो जाएगा। ये था गाइज एंड्रॉयड वर्जन के लिए, जो कि मैंने आपके सामने लाइव करके दिखाया। अगर भाई और भी किसी को डाउट होगा तो मुझे कमेंट करके बता सकता है। पूरा डाउनलोड होने के बाद आप इसे खेल पाओगे। तो गाइज ये मैंने आपके सामने प्रूव कर दिया पूरा। आपका अगर डेटा होगा तो गाइज ये डेटा होने पर नहीं होता है, डाउनलोड पॉज हो जाता है, इस तरह का एरर आ जाता है, पता नहीं क्यों। बट आपको अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन करके ही आपको इसे डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर नहीं है तो अपने फ्रेंड को इस पर रिचार्ज करो, 10-15 का एक जी बी का डाउनलोड कर लो यार जल्दी से बस। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने आईपैड में भी अपडेट कर लिया है PUBG mobile version 1.0 को। तो आप भी आईपैड और आईफोन में किस तरह से कर सकते हैं तो मैं आपको सबसे पहले तो यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे आईपैड में अभी इंस्टॉल हो चुका है 1.0 का अपडेट, और आप किस तरह से कर सकते हैं तो मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ। तो गाइज वीडियो को एंड तक देखना है। एंड्रॉयड वाला तो मैंने ऑलरेडी बता दिया, अभी आईफोन वालों की बारी है। तो चलो गाइज,
तो गाइज मैं आईपैड में आपको दिखा देता हूँ। तो देखो सबसे पहले तो एप्पल स्टोर में जाना है आपको। यहाँ पर राइट हैंड में ऊपर आपका प्रोफाइल का साइन दिख रहा होगा, तो वहाँ पर एप्पल आईडी में जाना है आपको आपने। और देख सकते हैं यहाँ पर कंट्री रीजन चेंज करने का यहाँ पर ऑप्शन आ रहा होगा, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। कंट्री रीजन चेंज करने का ऑप्शन पे यहाँ पर देख सकते हैं चेंज कंट्री, तो यहाँ पर मैंने यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट किया था, तो आप भी यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। और इनका मैंने यहाँ पर एड्रेस डालने के लिए तीन एड्रेस दिए हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है कि आप वहाँ से सेम टू सेम एड्रेस भी डाल दिया तो आपका कंट्री चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन और ये सब कुछ बोलता है, तो एग्री कर लेते हैं सब कुछ। Guys just as it is follow भी किया ना आपने तो भी आपका यहाँ पर आईफोन या आईपैड में PUBG mobile update हो जाएगा। जैसे कि मैंने सब कुछ एकदम आपके सामने कर रहा हूँ, तो ये सब कुछ आपको दिखा रहा हूँ गाइज, ये अपडेट हो जाता है। तो चलो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं पूरा। और क्रेडिट डेबिट कार्ड के जगह वहाँ पर नन का ऑप्शन है पेमेंट मेथड, तो नन आप कर सकते हो। तो उसके बाद गाइज देख सकते हैं स्ट्रीट, और ये एड्रेस जो है ना गाइज एज it is भी डाला तो भी चलेगा, नहीं तो फिर मैंने तीन एड्रेस दिए हैं जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप जाकर वहाँ से same to same copy paste कर सकते हैं। Street as it is, city भी एज it is कर सकते हैं, स्टेट भी, जो जो मैंने एड्रेस दिया है तीन एड्रेस दे दिया है फेक वाले, तो आप जाकर उसे कॉपी पेस्ट यहाँ पर कर सकते हैं और अपना कंट्री चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं पूरा।
यूनाइटेड स्टेट का यूएस का मैंने यहाँ पर भर दिया है। तो देख सकते हैं फ़ोन नंबर भी एज इट इज़ डाल दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देख सकते हैं पूरा मैंने यहाँ पर भर दिया है, जिप कोड और वो सब कुछ वहाँ का आपको यहाँ पर डाल देना है और उसी के साथ फ़ोन नंबर। और ये पूरा प्रोसेस होने के बाद आपको बस इसे नेक्स्ट कर देना है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लीट हो चुका है मेरा पूरा एकदम, और डन कर देंगे नेक्स्ट करने के बाद। तो डन के ऊपर क्लिक कर दिया और यहाँ पर 10 15 30 सेकंड तक मैक्सिमम आपका रिफ्रेश हो जाता है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, तो PUBG MOBILE मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने सर्च कर लिया और यहाँ पर ओपन करने का ऑप्शन आता है। तो चलो गाइस इस PUBG MOBILE को यहाँ पर ओपन करते हैं तो देखो अपडेट का ऑप्शन आ चुका है। तो आप इस तरह से PUBG MOBILE अपना आईफोन या iOS जो भी डिवाइस है आपके पास उसके ऊपर अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं मेरा PUBG MOBILE यहाँ पर अपडेट के लिए चालू हो चुका है, जो कि स्टार्टिंग में मैंने दिखा दिया था कि मैंने मेरे आईपैड में अपडेट कर लिया है। और इसके बाद अपडेट होने के बाद आपको PUBG MOBILE ओपन भी कर, करने की ज़रूरत नहीं, कंट्री चेंज कर दो, अपना इंडिया रिटर्न कर दो। गाइस कमेंट करके मुझे जरूर बता देना कि आप में से कितने बंदों ने यहाँ पर PUBG MOBILE version 1.0 update कर लिया है और किसने किसने नहीं किया है। तो आप मुझे आपका प्रॉब्लम बता सकते हैं। और जितना मैंने वीडियो में बताया उतना भी किया तो आपका PUBG MOBILE यहाँ पर 100% अपडेट हो जाएगा। जैसे कि मैंने, अरे मैंने खुद किया है गाइस, तो आपका भी हो जाएगा अपडेट। मेरे साथ मेरे बहुत सारे फ्रेंड ने भी किया है। तो चलो गाइस आप भी कर लो, जिनके पास वाईफाई है उनका तो हो ही चुका होगा मेरे ख्याल से सुबह से। तो चलो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।